नमस्कार दोस्तों, मैं RohanSharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं 16 ऑफ अप्रैल 2022 के बारे में। 16 अप्रैल 2022 का दिन आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है, कहां पर आप सभी को सावधानी रखनी है, क्या चीज़ें आप सभी को करनी है और क्या करने से आप सभी को बचना है, इसके बारे में हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे अचूक उपाय के बारे में और एंजल नंबर के बारे में, जिसको करने से आप अपने इस दिन को और भी ज़्यादा बेहतरीन यहाँ पर बना सकते हैं। 16 ऑफ अप्रैल 2022 शनिवार का दिन रहेगा और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिन यहाँ पर आपका जाने वाला है। आज का जो दिन है ये भी स्पिरिचुअलिज्म के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा और काफ़ी ज़्यादा पावरफुल दिन है। आध्यात्म की तरफ आप एक और कदम यहाँ पर बढ़ा सकते हैं, अपने आप को स्पिरिचुअली इंक्लाइन करके काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट कर सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव आप यहाँ पर फील कर सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव दिन है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिन है और अगेन आध्यात्मिक तौर पर ये काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद दिन यहाँ पर आपका होने वाला है। आप सभी अगर कोई सोशलिज्म कार्य करना चाहते हैं, सोशली अपने आप को इन्वॉल्व करना चाहते हैं, कहीं पर भी कोई सोशल एक्टिविटीज़ करना चाहते हैं, किसी की भलाई का काम करना चाहते हैं, तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव दिन है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिन है। आज के दिन में किया गया छोटा सा भी कार्य, ऐसा कार्य जिसमें पुण्य मिले, जिसमें आप किसी की भलाई कर ले, जिसमें आप किसी की सेवा कर दें, तो वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इसीलिए आज के दिन को ऐसे ही व्यर्थ ना जान दें, ऐसे ही वेस्ट ना जान दें, इस दिन का पूरा पूरा फ़ायदा उठाइएगा और इस दिन के एडवा जो अच्छी जो चीज़ें हैं इस दिन में उन्हें लेने की कोशिश ज़रूर करिएगा। आज का ये जो दिन है फाइनेंशियली आप सभी के लिए अच्छा रहेगा, बरकत वाला दिन है, आप सभी को फ़ायदा देने वाला दिन है और आप सभी को खुश रखने वाला दिन है। तो इसीलिए इस तरह की कोई दिक्कत कोई परेशानी यहाँ पर आज के दिन में नहीं दिखाई देती। फाइनेंशियली आप सभी अच्छे रहेंगे और कहीं ना कहीं ग्रोथ आप सभी को देखने को मिल सकती है, इसके भी पूरे पूरे चांसेस यहाँ पर दिखाई देते हैं। इसके अलावा जॉब, करियर, बिजनेस में भी नई अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिल सकती हैं, नई चीज़ें आपकी निकल सकती हैं, नए लोगों से बातचीत आपकी हो सकती है और आज के दिन कोई कोई रास्ता यहाँ पर निकल सकता है, इसके चांसेस यहाँ पर ज़रूर बनेंगे। तो ये भी आपको काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद रहेगा और आप डेफिनेटली इन छोटी-छोटी चीज़ों से अपने बड़े-बड़े काम भी निकलवा सकते हैं। तो कहीं ना कहीं एक 5 मिनट का भी कम्युनिकेशन अगर किसी के साथ होता है तो वो भी आपके लिए एक बड़ा दरवाज़ा खोल सकता है। तो आज का दिन विशेष तौर पर आप ध्यान रखिएगा ताकि कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको ना हो। यहाँ पर रिलेशनशिप के लिए भी देखा जाए तो आज का दिन अच्छा है। आज का दिन आप कहीं बाहर जा सकते हैं अपने पार्टनर के साथ, अपने पार्टनर, पार्टनर के साथ थोड़ा क्वालिटी टाइम आप स्पेंड कर सकते हैं। और साथ ही साथ आज के दिन में अगर आप कोई बात शेयर करना चाहते हैं, कोई ऐसी बात जो आपने काफ़ी समय से छुपा रखी है और आप उसको बोलना चाहते हैं, तो वो भी आप यहाँ पर अपने पार्टनर से शेयर कर सकते हैं। उसके लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिन है।
यहाँ पर हेल्थ के लिए देखा जाए तो क्योंकि आप आत्मिक तौर पर, मतलब कि अपनी आत्मा से आप काफ़ी ज़्यादा प्रसन्न रहेंगे, अपनी आत्मा से आप काफ़ी ज़्यादा मोटिवेटेड रहेंगे, अपने अंदर की पावर आपकी ज़्यादा रहे, अच्छी रहेगी, इस कारण से आपका मेंटली लेवल भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग रहेगा और इस वजह से देखा जाए तो डेफिनेटली आपकी हेल्थ जो है वो यहाँ पर अच्छी आती है। कोई दिक्कत, कोई परेशानी आपकी हेल्थ में नहीं दिखाई देती। हेल्थ आपकी अच्छी रहेगी, वेल्थ आपकी अच्छी अच्छी रहेगी, फाइनेंस आपका अच्छा रहेगा, रिलेशनशिप आज के दिन भी आपका अच्छा रहेगा। तो कहीं कोई दिक्कत, कोई परेशानी आज के इस दिन में नहीं दिखाई देती। और ये दिन काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव दिन है जैसे मैंने कहा, तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर फ़ायदा उठाना है इस दिन का और छोटी सी भी गलती आपके दिन को ख़राब कर सकती है, इसीलिए अपने आप को बैलेंस्ड करके प्रॉपर सही डायरेक्शन में अपने आप को काम करना है, सो that कि आपकी कोई भी गलती ना हो और आपका दिन खराब ना जाए। यहाँ पर देखा जाए राशियों के लिहाज से वृषभ राशि के लिए दिन काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव यहाँ पर दिखाई देता है। सिंह राशि के लिए भी दिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। तुला राशि के लिए भी दिन काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव यहाँ पर दिखाई देता है। मकर राशि वालों को भी फायदा मिलेगा और मीन राशि वालों के लिए भी दिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। देश और दुनिया में यहाँ पर अगर हम बात कर लें तो देश और दुनिया में आज का जो दिन रहेगा ये काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देगा। कुछ नई चीज़ें निकल के आ सकती हैं, कुछ नई बातें बाहर आ सकती हैं, इसके भी चांसेस हैं, कुछ पॉजिटिव इंडिकेशंस यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। बट आज के इस दिन में कुछ छोटी-छोटी घटनाएं भी घट सकती हैं, जैसे कि छोटे-छोटे भूकंप के झटके आना, वो पॉसिबल है और बहुत स्वाभाविक है, कोई बड़ी परेशानी वाली बात नहीं होगी। साथ ही साथ कोई छोटा धमाका भी होना, बट वो भी ऐसा कोई बहुत ज़्यादा निगेटिविटी नहीं करेगा। आज के दिन रिलीजियस एक्टिविटीज़ को लेकर के कोई टॉपिक अगर उठता है तो वो यहाँ पर नेगेटिव डायरेक्शन में जा सकता है, इसके पूरे पूरे चांसेस बनेंगे। तो इसीलिए उम्मीद करता हूँ कि आज के दिन कोई रिलीजियस टॉपिक ना उठे, किसी रिलीजन को लेकर के कोई मुद्दा ना बने। स्पेशली वेस्ट डायरेक्शन और साउथ डायरेक्शन में ये कहानी ज़्यादा हो सकती है, तो यहाँ पर थोड़ा सा सभी अगर ध्यान रख के चलें तो इस तरह की दिक्कतें परेशानियाँ नहीं होंगी। नंबर्स के लिहाज से अगर देख लिया जाए तो नंबर्स में नंबर तीन, नंबर चार, नंबर पाँच और नंबर आठ वालों के लिए दिन आज का काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अल्फ़ाबेट्स में अगर देख लिया जाए तो अल्फ़ाबेट्स में A, C, H, I, N, K, P, Q, S, V आप सभी के लिए दिन काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव यहाँ पर दिखाई देता है। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर अचूक उपाय के बारे में और एंजल नंबर के बारे में, जिसको करने से आप अपने इस दिन को और भी ज़्यादा बेहतरीन यहाँ पर बना सकते हैं। आज के दिन में आपको जो उपाय करना है उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बता देता हूँ कि मैं बैंगलोर में हूँ और सिर्फ दो ही दिन अब मेरे यहाँ पर बचे हैं। Saturday एंड संडे मैं यहाँ पर रुका हुआ हूँ, उसके बाद मैं यहाँ से निकल जाऊँगा। तो अगर अभी तक भी आपने अपना अपॉइंटमेंट बुक नहीं कराया है, अभी तक भी आप सोच ही रहे हैं, तो फटाफट से अपना एक्शन, सोच को एक्शन में बदलिए और अपॉइंटमेंट बुक कराइए। और Saturday एंड संडे के कुछ स्लॉट्स जो मेरे पास बाकी हैं वो मैं आपको दे सकता हूं, तो उन्हें आप ले सकते हैं। उम्मीद करूंगा कि आपकी और हमारी मुलाकात जो रहेगी वो यादगार रहेगी।
अगर आज आपका जन्मदिन है, अगर आज आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। यही प्रार्थना करता हूं कि दिन आपका शानदार जाएगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी यहाँ पर नहीं रहेगी। अगर आज आपका जन्मदिन है तो ये जो साल रहेगा आने वाला, ये थोड़ी मेहनत यहाँ पर आपको ज़रूर करवाएगा। थोड़े स्ट्रगलिंग टाइम आपको फेस करने पड़ सकते हैं, इसके भी पूरे पूरे चांसेस हैं, बट don't worry, साल आपका एट the end काफ़ी ज़्यादा अच्छी ग्रोथ देता हुआ जाएगा और आपको कोई भी दिक्कत कोई भी परेशानी नहीं होगी। इस साल में आपको पेशेंस ज़्यादा रखना है और अपने आप को स्पिरिचुअली इंक्लाइन रखना है, तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा साल रहेगा और आपको ज़्यादा दिक्कतें नहीं आएगी। उम्मीद करता हूँ कि आपका साल शानदार जाएगा और आप बड़े अच्छे से इस साल को सेलिब्रेट करेंगे। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर एंजल नंबर की। आज का जो एंजल नंबर रहेगा ये भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा विशेष यहाँ पर रहने वाला है, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। और साथ ही साथ ये एंजल नंबर आपको बहुत अच्छा डायरेक्शन यहाँ पर लीड करता हुआ नजर आएगा, एक पॉजिटिविटी फील देता हुआ यहाँ पर नजर आएगा और डेफिनेटली मैं उम्मीद करता हूँ कि फ़ायदा भी उतना ही मिलेगा आपको। फाइव सिक्स फोर फोर बहुत इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत अच्छा नंबर है और आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक नंबर रहेगा। इस ये जो नंबर है सीधा आपके मन से कनेक्ट करेगा, सीधा आपके दिल से कनेक्ट करेगा और देखिएगा कि कितनी अच्छी फीलिंग आपको आती है, कितना अच्छा वाइब्रेशंस आप महसूस करते हैं इस नंबर को जब भी आप रिकॉल करेंगे। इस नंबर को कम से कम पाँच बार दिन में रिकॉल करिएगा, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा जाएगा। और अगर रिजल्ट अच्छे आए तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइएगा कि आपको रिजल्ट्स अच्छे मिल रहे हैं। वैदिक उपाय में आपको यहाँ पर क्या करना है? वैदिक उपाय में आज के दिन सबसे पहले अपने बड़ों का आशीर्वाद जरूर ले लीजिएगा। सुबह उठते ही अपने बड़ों का आशीर्वाद लीजिए, उगते हुए सूरज के दर्शन करिए, ये भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज के दिन केसर का टीका अपने माथे पर लगाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, आप सभी को फ़ायदा भी देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आज के दिन में गाड़ी चलाते समय थोड़ी सी सावधानी आपको यहाँ पर ज़रूर रखनी है, खासकर खासकर शाम को पाँच बजे से लेकर के आठ बजे तक के बीच के समय में थोड़ा ज़्यादा ध्यान आपको रखना है। इसके अलावा आज के दिन में आपको क्या करना है, किसी विशेष कार्य से अगर बाहर जाते हैं तो आप ब्राउन कलर, आप मैरून कलर, आप ऑरेंज कलर और ब्लू कलर का इस्तेमाल आप आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत कोई परेशानी यहाँ पर नहीं होगी। आज के दिन में खाने के जो भी आप चीज़ें खाते हैं उसमें थोड़ी सी लाल मिर्च का इस्तेमाल ज़्यादा करिएगा, बहुत मामूली सी, बहुत ज़्यादा भी नहीं, मामूली सी लाल मिर्च का थोड़ा तीखापन आज के दिन थोड़ा महसूस करें तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा, बहुत अच्छी एनर्जी मिलेगी एंड काम भी आपका अच्छे से बनेगा। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो अच्छा लगेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे ज़रूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूँ। धन्यवाद।